रुद्राक्ष का रहस्य रुद्राक्ष की शक्तियां रुद्राक्ष के फाइदे रुद्राक्ष के नुकसान देखे सर्फ धर्म ज्यान पर हर रुद्राक्ष का असर होता है अलग जानिये कौन सा रुद्राक्ष पहनने से आपको होगा फायदा नमस्कार मैं खुडॉक्टर स्रीपती तřिपाठी popularity हिंदू धर्म में रुद्राक्ष को पवित्र माना गया है रुद्राक्ष का सम्मंद भगवान शिव से होने के कारण यह हमारी आस्था और हमारा जो विश्वास है इसका प्रतीक है रुद्राक्ष रुद्राक्ष धहारं करने से जहां भगवान शीव के क्रिपा प्राप्त होती है और सारे संकटों से रक्षा होती है वही अल्टरनेटिव थेरेपी में भी इन दिनों रुद्राक्ष थेरेपी बहुत ही लोक्री हो रही है इसकी खास बज़े है इसकी तिब्र असरकारक होना सरीर की ऐसी कोई बिमारी नहीं है जिसका उपचार जो है रुद्राक्ष के जरिये हम लोग नहीं कर सकते है प्राचिन गरंथों में परिशानियों का उपाय है रुद्राक्ष दुनिया में लगभग 90% लोग खराब जीमन सहली के करण स्वास सम्मंदित समस्याओं से परिशान है भाग दोर भरी जिंदगी में हाइपर टेंशन, दिल और मांसिक रुगों का सामना करना पड़ रहा है इन समस्याओं की ये कही वज़ा है हमारे मन, आत्मा और शरीर के बीच असंतुलन प्राचीन गरंथों में इस असंतुलन को दूर करने का ये कही उपाय बताया गया है और वो उपाय है रुद्राक्ष, मन और सरीर पर अच्छा प्रभाव डालता है रुद्राक्ष, रुद्राक्ष पहनना प्राचीन काल से ही महत्वपूर्ण माना जाता है इसके महान उपचार और बैग्यानिक गुनों के कारण यह नकेवल बड़े से बड़े रोग को बलकि वो आपके मन और सरीर पर भी यह बहतर प्रभाव डालता है जानिये रुद्राक्ष के फायदे की रुद्राक्ष मस्तिस्य के लिए कैसे बहतर है रुद्राक्ष मस्तिस्य के लिए बहुत फायदे मन्द है इसमें इलेक्ट्रो मैगनेटिक पावर होती है जिसके चलते या हमारे सरीर पर जादू ये रूप से काम करता है रुद्राक्ष के कई फायदों से आप परीचित होंगे लेकिन बैग्यानिक तोर पर यहां आपके स्वास्त के लिए कैसे फायदे मन्द है आपको बता रहे हैं इस वीडियो के माद्धिम से आपको बता दें कि एक मुखी रुद्राक्ष यहां अत्यंत दुरुलब है यह बहुत ही कम पाया जाता है और इसकी कीमत भी अधिक होती है इसलिए कई लोग नकली एक मुखी रुद्राक्ष बनाकर उच्च दामों पर भेजते हैं एक मुखी रुद्राक्ष खरीदे समय असली नकली का पता लगाने के बाद ही खरीदे एक मुखी रुद्राक्ष मुख्यता खरिदा समंदी रोगों पर असर करता है यह सरीर में रक्त का प्रवाह शुचारी रूप से करने की ब्यवस्था करता है दो मुखी रुद्राक्ष का समंद पीट के रोगों से है Gas problem, Acidity में दो मुखी रुद्राक्ष असर कारक है साथ ही यह तना और ओसाद दूर करने में चमतकारिक रूप से असर करता है हिस्टेरिया के बीमारी को कंट्रोल करने में भी यह रुद्राक्ष प्रभावी है तीन मुखी रुद्राक्ष जो है जिन बच्चों को बार बार बुखार आता हूँ उन्हें तीन मुखी रुद्राक्ष धारन करने की हमारे सास्तों में सलाह दी जाती है लीवर और गॉल ब्लेडर की समस्या तनाव और शाग दूर करने में भी तीन मुखी रुद्राक्ष जो है असरकारक है इस रुद्राक्ष से ब्लड प्रेशर नियंत्रित होता है चार मुखी रुद्राक्ष किर्डने की समस्या वालों को जरूर धारन करना चाहिए थाराइड मस्तिस्क से संबंदित रोग मालसिक बीमारी मनोरोग कमजोड यादास्त और हक लाकर बोलने जैसी समस्याओं में चार मुखी रुद्राक्ष काफी फायदा पहुँचाता है पांच मुखी रुद्राक्ष लीबर और गाल ब्लेडर की बड़ी समस्याओं के लिए पांच मुखी रुद्राक्ष धारन किया जाता है यह ब्लड प्रेशर को भी बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल करता है चांच मुखी रुद्राक्ष जो है गला, गर्दन, किडनी, यौन रोग, यलोदर, जूरीन इंफेक्शन, आखों की समस्या और अपच की समस्या में चांच की रुद्राक्ष असरकारक है साथ मुखी रुद्राक्ष जो धारन करने से तनाव और अशाद दूर होते हैं आपको बता दें कि खास कद प्रोफेशनल और वे जुआ जो कॉर्परेट जगह में अपना नाम कबाना चाहते हैं, बेहतर करना चाहते हैं, वे अत्यधिक तनाव और प्रेसर में काम करने के करण अपना आउटपुट नहीं दे पाते हैं, तो उन्हें जो है साथ मुखी रु रुद्राक्ष अनिद्रा की समस्या होना, देर रात तक निंद ना आती हो, मन में घवराहट हो, और निंद की कमी के करण अन्य समस्या होने लगे, तो ऐसे लोगों को आठ मुखी रुद्राक्ष पहनने की सलाह दी जाती है, नौमुखी रुद्राक्ष शरीर में दर्द र इसका पानी पीने से दर्द में अराम मिलता है, दस मुख्य रूद्राक्ष, बाशे तो सभी रूद्राक्ष जो हैं, उसके ताशीर गरम होते हैं, लेकिन दस मुख्य रूद्राक्ष में, कियुत ज्यादा ही गर्म हाथ होती है, इसे लिए इसे उन लोगों को धारन करने को कहा जाता है जो लंबे समय से सर्दी खासी से परेशान है इग्यारा मुकी रूदराक्ष सरीर में धर्द पीठ धर्द के अलावा प्री मैश्यूर डिलिवरी से बचने के लिए गर्वती महिलाओं को इग्यारा मुकी रूदराक्ष धारन करना चाहिए अतधिक सराब पीने किलत छुडाने के लिए वी ग्यारा मुखी रूद्राक्ष का इस्तेमाल किया जाता है बारा मुखी रूद्राक्ष धारन करने से घ्रिदे रोग और रक्त संबंदित रोगों के उपचार में बारा मुखी रूद्राक्ष काफी कारगर है सुखा रोग और ऑस्टियो परोसिस के रोगियों को भी 12 मुखी रुद्राक्ष धारन करना चाहिए 13 मुखी रुद्राक्ष धारन करने से मांस्पेशियों से संबंदित कोई रोग हो तो 13 मुखी रुद्राक्ष धारन करना चाहिए चौदा मुखे रुद्राक्षे तनाव और और साथ दूर करने के लिए चौदा मुखे रुद्राक्षे धारन करना चाहिए इससे अनिद्रा की समस्या दूर होती है और माशिक शांती मिलती है अभी तक यह रहा रुद्राक्षे से संबंदित वीडियो आपको अभी तक यह आप यह चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें सेर करें और कमेंट करें तब तक के लिए नमस्कार